हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो गुडविल का ये लास्ट वीडियो है और इससे पहले हमने गुडविल के तीन वीडियो और देखा, जिसमें हम लोगों ने सबसे पहले पार्ट में देखा एवरेज प्रॉफिट मेथड में सिंपल एवरेज प्रॉफिट मेथड, दूसरे में हमने पढ़ा वेटेड एवरेज प्रॉफिट मेथड, तीसरे में हमने super Profit Method जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये हमारा लास्ट वीडियो होगा और हम आज खत्म करेंगे अपने गुडविल चैप्टर को Capitalization Method के साथ। इसके बाद हम लोग BUSINESS STUDIES का पूरा कोर्स निपटाएंगे। पहले बीएसटी का पूरा कोर्स होने के बाद ही फिर हम अकाउंट के बाकी चैप्टर्स निपटाएंगे। अभी हम लोगों ने 1 2 3 चैप्टर Accounts का पूरा अच्छे से खत्म कर लिया है और 1 2 3 4 चैप्टर Economics में Macro Economics भी खत्म कर लिया है। बाकी इंडियन इकोनॉमी की वीडियो, Macro के और टॉपिक्स के वीडियो सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको, आप वहां चेक कर लेना या प्लेलिस्ट के अंदर चेक कर लेना। लेकिन अब हम लोग BUSINESS STUDIES का पूरा कोर्स करेंगे, चैप्टर 1 टू चैप्टर 12 30 डेज प्लेज के अंदर, जो मंडे को शाम को 5 बजे से डेली चलेगी क्लास, आपको डेली वीडियो मिलेगी 5 बजे मंडे के, मंडे के ऑनवर्ड्स, ठीक है। और थर्टी डे, 30 डेज के अंदर हम पूरा का पूरा कोर्स सारा खत्म कर देंगे, केस स्टडीज, एमसीक्यू, रिवीजन के साथ, और then हमारा बीएसटी पूरा फिनिश। फिर हम लोग अकाउंट इको के अंदर ही फोकस करेंगे बाकी रेस्ट टाइम। फिर बिफोर एग्जाम बीच बीच में हम लोग बीएसटी भी और एक बार रिवीजन कर लेंगे। चलो आज हम स्टार्ट करते हैं Capitalization Method और यहाँ पे फिनिश करेंगे अपने इस टॉपिक को। देखो, आप सबको मैंने बता रखा है कि जो गुडविल कैलकुलेशन होती है वो इसके मेथड जो होते हैं वो तीन मेथड है। तो इस तीसरे मेथड का आज हम यहाँ पे फिनिश करेंगे। तो मेथड नंबर थर्ड डाल देते हैं हेडिंग, और इसका नाम है Capitalization Method। Capitalization Method. लेकिन इस मेथड से गुडविल निकालने के लिए इस मेथड के दो पार्ट होते हैं, यानी Capitalization Method के दो पार्ट हैं। सबसे पहला है capitalization of average profits, capitalization of average profits, और दूसरा है Capitalization of super profits. पहला है Capitalization of average profit, दूसरा है Capitalization of super profit. अब मैंने अपने, अ, लास्ट वीडियो में, जो इससे पिछला वीडियो था, उसके अंदर आपको बता दिया था super profits को कैसे कैलकुलेट किया जाता है। तो आप वो वीडियो जरूर देख लेना अगर आपको ये वीडियो अच्छे से समझनी है तो। सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला मैं ज्यादा इसमें डिस्कस नहीं करूंगा। वैसे मैं बता दूं आपको, सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है average profit minus normal profit. Average तो सब जानते हो निकालना, और एवरेज में से हम सैलरी को माइनस करते हैं पूरे साल की और सारे पार्टनर्स की। नॉर्मल प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है capital employed into rate of return upon 100। इस चीज से निकलेगा नॉर्मल, नॉर्मल को यहां रख दोगे तो आ जाएगा सुपर। तो Capitalization of super profit का जो फॉर्मूला होता है, यानी कि इस मेथड से गुडविल निकालने का जो फॉर्मूला है बहुत ही सिंपल है। आप सुपर प्रॉफिट निकालोगे पहले, super profits into hundred upon rate of return. ध्यान रखना रेट ऑफ रिटर्न इस बार नीचे आएगा। अगर दस परसेंट है तो सौ अपॉन दस, बीस परसेंट है, ट्वेंटी परसेंट है तो हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी, फोर्टी परसेंट है तो हंड्रेड अपॉन फोर्टी। तो सिंपल है, capitalisation of super profit method से गुडविल का फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है। Goodwill is equal to super profits into hundred upon rate. और Capitalisation ऑफ एवरेज प्रॉफिट से गुडविल का फॉर्मूला है capitalise profit minus net asset. क्या फॉर्मूला है? कैपिटलाइज्ड प्रॉफिट्स, हम कैपिटलाइज्ड प्रॉफिट में से क्या माइनस कर देंगे? नेट असेट को। आप सबको पता है नेट असेट का फॉर्मूला होता है असेट माइनस लायबिलिटी, यानी net asset is equal to asset less liability. और जो कैपिटलाइज्ड प्रॉफिट का फॉर्मूला है उसका फॉर्मूला है average profits into hundred upon rate, average profits into hundred upon rate of return. यानी कि जो कैपिटलाइज प्रॉफिट है उसका फॉर्मूला है average profits into hundred upon rate, और Capitalisation ऑफ super profit से गुडविल का फॉर्मूला जो है वो है super profits into hundred upon rate. Clear है यहाँ तक? तो ये आपको पहले फॉर्मूला लिख के अच्छे से लर्न करना है, पांच दस मिनट टाइम देख के समझ के इसको, then question बनाने पे चालू करेंगे। तो अभी हम क्वेश्चन करेंगे Capitalisation ऑफ एवरेज प्रॉफिट्स और Capitalisation ऑफ super profit दोनों मेथड से। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर क्वेश्चन में कुछ भी गिवन नहीं है, अगर क्वेश्चन में कुछ भी गिवन नहीं है तो आप ये मान के चलना कि वो Capitalisation ऑफ एवरेज प्रॉफिट्स है, ना कि Capitalisation ऑफ super profits है। अगर क्वेश्चन में कुछ भी गिवन नहीं होगा तो क्या मानोगे आप कि वो Capitalisation ऑफ एवरेज प्रॉफिट्स है, ना कि Capitalisation ऑफ super profits है। क्लियर है यहां तक? तो चलो अब हम क्वेश्चन बनाते हैं इसके, एक एक करके सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। सबसे पहले आते हैं थर्टी क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी का सॉल्यूशन देखते हैं क्या है। जो जो गिवन है मैं ये करके लिखते जाऊंगा और सॉल्यूशन करूंगा, और एक भी क्वेश्चन समझ गया आप तो सारे क्वेश्चन वैसे ही होंगे, इसमें अलग कुछ नहीं है। तो मैं ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस नहीं कराऊंगा, आपको कुछ क्वेश्चन होमवर्क दे दूंगा, कुछ हम क्वेश्चन यहाँ बना लेंगे। सबसे पहले देखो आपको कैपिटल दिया हुआ है कितना, sixteen lakh, rate of return दिया हुआ है और आपको प्रॉफिट दिया हुआ है कितने का, टू लैक्स का। तो हमें निकालना क्या है, गुडविल। तो अब इसमें बोला नहीं है किस मेथड से, बस लिखा है कैपिटलाइजेशन मेथड। तो capitalisation of average profit method का यूज करेंगे जब कुछ नहीं लिखा है। So goodwill is equal to capitalise profit minus net asset. क्या फॉर्मूला होता है, goodwill is equal to capitalise profits, capitalise profit minus net asset, capitalise profit minus net asset. अब नेट असेट का फॉर्मूला होता है असेट माइनस लायबिलिटी। सुनो यहाँ पे नेट असेट का फॉर्मूला क्या होता है, asset minus liability. Capital employed का फॉर्मूला भी क्या होता है, असेट माइनस लायबिलिटी। जब दोनों का फॉर्मूला सेम है तो नेट असेट ही हमारे लिए क्या बन जाता है, कैपिटल एम्प्लॉयड। तो यहाँ पे कैपिटल एम्प्लॉयड नेट असेट वो एक ही चीज है, वो दे रखा है आपको सिक्सटीन लाख। और कैपिटलाइज प्रॉफिट का फॉर्मूला मैंने बताया था आपको, एवरेज प्रॉफिट जो कि दो लाख है, टू लाख है, इंटू हंड्रेड अपॉन रेट।
तो एवरेज प्रॉफिट कितना है, 2 lakh into hundred upon rate. तो रेट कितना है बताओ जरा, यहाँ पे रेट है 10%, तो 100 अपॉन 10, तो ये कितना आएगा बताओ जरा, 100 अपॉन 10 अगर हम कर देते हैं इसको तो ये आ जाएगा आपका 20 लैक्स। तो अगर आप 20 लैक्स में से माइनस कर दोगे 16 लैक्स तो आपका आंसर यहाँ पे आ जाएगा 4 लैक्स, जो कि बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, तो इस तरीके से आपने गुडविल का आंसर निकाल लिया है 4 lakh capitalisation of average profit method से। कुछ नहीं लिखा होता तो हम capitalisation of average profit method से ही कैलकुलेट करते हैं। उम्मीद है आपको समझ आया होगा। लाइक जरूर कर देना वीडियो को अगर आपको अच्छा लग रहा है, समझ आ रहा है तो, ठीक है। और ऐसे ही हम पूरा कोर्स भी करेंगे, कंप्लीट कोर्स, डोंट वरी, सारा कुछ होगा यहाँ पे। चलो अब एक बार देख लेते हैं, एक क्वेश्चन और हम चेक कर लेते हैं, अच्छा सा क्वेश्चन जो है 34। बाकी जो क्वेश्चन हैं क्लास वो आप अपने आप करोगे, ठीक है। आंसर जो है इसके मैं आपको बता देता हूँ एक करके, आप आंसर भी देख लेना। 30 के बाद 31, 32, 33 ये आपको होमवर्क रहेगा। 31 का जो आंसर आएगा वो आएगा 5 लाख, आप सॉल्व करके जरूर देख लेना, ठीक है। और Telegram group पे मैं क्वेश्चन भी दे दूंगा अपना, Sunil Panda 12th commerce हमारा Telegram group है, जहां पे हम सारे वीडियोस के जो PDF हैं, जितने भी वीडियोस आपने अब तक देखा है ट्वेल्थ सेशन का, सबकी वीडियोस, वीडियोस और PDF दोनों वहां पे मिल जाएगा आपको, line by line chapter wise. 32 का आप आंसर निकालोगे तो आ जाएगा आपका 6 लाख। 33 का अगर आप सॉल्यूशन करोगे तो आएगा 1,80,000, ठीक है। आप एक काम कर सकते हो, देखो यहीं पे हमने वीडियो पॉज करके इन तीनों क्वेश्चन के आंसर निपटा लो, जो नहीं आएगा वो मुझसे पूछ लेना, मैं आपको बता दूंगा वहां पे। 34 क्वेश्चन देखते हैं, 34 मैं कराता हूं आपको। अब 34 क्वेश्चन में दे रखा है आपको, प्रॉफिट दे रखा है पास्ट 5 इयर्स का। तो एक, एक काम करो, आप यहीं पे ही एवरेज प्रॉफिट निकाल लो एक साथ ही, तो हम ऐसी ऐड करके निकाल लेंगे एवरेज प्रॉफिट्स को। 54,000 है प्लस 42 करेंगे तो आएगा आपका 96, 96 प्लस 39 करोगे तो 1,35,000, 1,35,000 प्लस 67 आएगा 2,02,000 प्लस 59, 2 2 59 आएगा 2,61,000। तो 2,61,000 आपका 5 साल का टोटल प्रॉफिट है, उसको 5 से आप डिवाइड दे दोगे तो आपके पास आ जाएगा यहाँ पे 52,200 का एवरेज प्रॉफिट आ गया। नेट असेट दे रखा है, Capitalisation रेट दे रखा है। तो अब देखो कैसे निकालना है गुडविल। फॉर्मूला तो आपको पता ही है गुडविल का। क्वेश्चन नंबर चेक कर रहे हैं हम कौन सा यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर 34, ठीक है। तो 34 में आपको पता ही है कि गुडविल का फॉर्मूला क्या होता है, बताओ। Capitalise profit minus net asset, formula है capitalised profits minus net asset, capitalise profit minus net asset. तो कैपिटलाइज प्रॉफिट का formula average profits into 100 upon rate. तो यहाँ पर रेट कितना दिया हुआ है चेक कर लेते हैं। रेट है 20% और नेट असेट है 2 लाख का। तो रेट 20% है और नेट असेट है कितने का, 2 लाख का। तो अगर आप इसका 100 बाई 20 करते हो तो मतलब 5 से मल्टीप्लाई करना है, तो इसे 5 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आएगा 2,61,000।
और माइनस कर दोगे इसमें से कितना, 2 लाख, तो 61,000 के हिसाब से आपका आंसर 34 का आ जाएगा, ठीक है। तो ये 34 का 61,000 क्लियर है यहाँ तक। तो ये सारे थे questions capitalisation of average profit. अब हम एक क्वेश्चन देखते हैं Capitalisation of super profit से, और दोनों से आंसर अलग-अलग आ सकता है, जरूरी नहीं कि दोनों से आंसर सेम आएगा, दोनों से जो आपका आंसर आएगा वो डिफरेंट आएगा Capitalisation ऑफ एवरेज प्रॉफिट से और Capitalisation ऑफ super profit से। चलो 34 हमने बना लिया, और 35 मैं कराऊंगा Capitalisation ऑफ super profit से क्वेश्चन, ठीक है। और उसके बाद 36 जो है ये हम लोग क्या करेंगे, ये भी करेंगे सॉल्व 35, 36, और अपना वीडियो यहाँ पे एंड करेंगे। तो मैंने आपको, आपको 1 2 3 4 क्वेश्चन करा दिया मतलब, और 3 क्वेश्चन आपका होमवर्क है, और इतना कर लोगे आपका गुडविल चैप्टर बिल्कुल फिनिश हो जाएगा। हाँ, अगर पास्ट एडजस्टमेंट के क्वेश्चन अगर इस बार सीबीएसई ऐड करती है, सिलेबस कट में नहीं कट करती, आपका रिडक्शन नहीं करती सिलेबस में, तो मैं एक और वीडियो लेके आऊंगा जिसमें हम लोग वो सारे क्वेश्चंस करेंगे। तो don't worry, पूरा कंप्लीट हो गया। यहाँ पे आपको पूरा का पूरा बोर्ड के हिसाब से प्रिपरेशन कराया जा रहा है, तो आप भरोसा करके तैयार कर सकते हो अपना, ठीक है। पास्ट ईयर के बच्चों से आप एक्सपीरियंस लेके अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। चलो 35 क्वेश्चन देखो मैं सॉल्व करता हूँ। मुझे कुछ नहीं करना, सुपर प्रॉफिट निकालना है, 100 अपॉन रेट कर देना है, खत्म बात। तो सुपर प्रॉफिट निकालते हैं 35 में Capitalisation of super profit method से निकालना है और super Profit Method से निकालना है 3 ईयर परचेज। तो एक काम करते हैं, सुपर प्रॉफिट पहले निकाल लेते हैं। फॉर्मूला होता है average profit minus normal profit. तो यहाँ पे मेरे को एवरेज प्रॉफिट दिया हुआ है ऑलरेडी 4 लाख। अगर कोई सैलरी दी होती तो माइनस करते हैं एवरेज से, बट वो दिया नहीं है। रेट ऑफ रिटर्न 10% है, असेट और लायबिलिटी दे रखा है। और आप सबको पता होगा कि जो कैपिटल का फॉर्मूला होता है वो असेट माइनस लायबिलिटी होता है। तो 40 लाख से अगर मैं 7,20,000 हटा दूं, आपका असेट कितना है, आप यहाँ पे लिख सकते हो कैपिटल जो आएगा आपका वो होगा असेट माइनस लायबिलिटी। 40 लाख में से 7.2 लाख अगर आप माइनस कर दो, 40 लाख से अगर आप 7,20,000 माइनस कर दोगे तो आपका आएगा thirty two lakh, sorry thirty two lakh, thirty two lakh eighty thousand, ठीक है। ये आपका कैपिटल एम्प्लॉयड आ गया 32,80,000 कैपिटल एम्प्लॉयड इनटू नॉर्मल प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है, capital employed into rate upon 100। अब इसे 100 अपॉन रेट मत कर देना, ये रेट अपॉन 100 होता है। तो 32,80,000 का 10% आएगा 3,28,000, 3,28,000। तो ये आपका सुपर प्रॉफिट मिल गया यहाँ पे, सुपर प्रॉफिट। तो 4 लाख में से अगर आप घटा दोगे 3,28,000 तो आपका आंसर आ जाएगा 72,000, ठीक है, 72,000। तो सुपर प्रॉफिट आपका आंसर आ गया 72,000। अब हमें निकालना क्या है फर्स्ट पार्ट में, Capitalisation ऑफ super profit. तो फॉर्मूला क्या होता है बताओ गुडविल का? गुडविल का फॉर्मूला होता है इसमें सुपर प्रॉफिट 72,000, फॉर्मूला जरूर लिखना एग्जामिनेशन में, ठीक है, इनटू 100 अपॉन रेट। तो अगर आप super profit into 100 upon rate कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 7,20,000, ठीक है। तो ये फर्स्ट पार्ट हो गया।
अभी सेकंड पार्ट में super Profit Method से बताओ फॉर्मूला क्या होता है गुडविल का, super profit 72,000 into number of year purchase. तो super profits into number of year purchase, 72,000 को 3 से कर दोगे मल्टीप्लाई तो ये आ जाएगा 2,16,000। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन कंप्लीट। दोनों मेथड से आपने आंसर को निकाल लिया है, फर्स्ट मेथड से और सेकंड मेथड से। ओके, आपको उम्मीद है अच्छे समझ आएगा। यहाँ पे आप, अ, स्क्रीनशॉट ले सकते हो या फिर मेरे हिसाब से तो आप हमेशा नोट करा करो वीडियो के साथ साथ। आप स्लो करना है प्ले, फास्ट प्ले करना है, कैसे करना है वो आपके पास हेडेक है, सारा का सारा आपका कंट्रोल में है, तो आप वहां पे कर सकते हो। 36 क्वेश्चन हमारा आखिरी क्वेश्चन होगा, यहाँ पे हम एंड करेंगे इस चैप्टर को और देन BUSINESS STUDIES को हमें पूरा सिलेबस खत्म करना है। तो मेरे हिसाब से तो आप अभी अभी खत्म कर दो, हम मतलब कि जुलाई तक, 1 जुलाई तक पूरा सिलेबस खत्म कर देंगे अच्छे से, तो आप लोगों का अच्छे से कवर हो जाएगा पूरा का पूरा बीएससी 30 डेज प्लेज के अंदर। बाकी हॉट्स क्वेश्चन, केस स्टडी, एमसीक्यू सबकी प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, जाके देख के अपना खत्म कर देना। बीएसटी जितनी जल्दी सब्जेक्ट खत्म कर दोगे ना उतना जल्दी, उतनी जल्दी आपका सिलेबस जो है पूरा का पूरा फिनिश होगा, आपको ज्यादा टाइम मिलेगा रिवीजन का और टॉप कर सकते हो बोर्ड के अंदर, ताकि ड्यू के रेगुलर कॉलेज में या किसी भी अच्छी यूनिवर्सिटी के रेगुलर कॉलेज में आपका एडमिशन हो जाए, जहां पे आपको, आ, जॉब अपॉर्चुनिटी भी अच्छी मिले, पैसा भी अच्छा मिले। चलो थर्टी, अ, सिक्स क्वेश्चन को खत्म करते हैं। 36 में भी इंफॉर्मेशन लिख लेते हैं। आपको प्रॉफिट दिया हुआ है कितना, अ, 5 लैक्स और रेट ऑफ रिटर्न है 10%। तो मैं लिख लेता हूं यहाँ पे, मेरे को प्रॉफिट्स दिया हुआ है, average profits 5 lakhs, average profit दिया हुआ है 5 लाख, आरओआर दिया है कितना, आरओआर दिया हुआ है 10% का, ठीक है। एवरेज प्रॉफिट्स 5 लाख है, आरओआर है 10%, एसेट और लायबिलिटी में से घटा दोगे तो आपको कैपिटल मिल जाएगा। तो कैपिटल आपको 55 माइनस 14 तो कैपिटल आपको मिलेगा, आप इसे कैपिटल बोलो चाहे इसे नेट असेट बोलो, ठीक है। तो 55 लाख में से कितना घटाना है आपको दिया हुआ है 14 लाख, ठीक है, 55 लाख माइनस 14 लाख। तो अगर आप 55 से 14 घटा दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 41 लाख। एग्जामिनेशन में एल मत लिखना लाख के लिए, पूरा प्रॉपर तरीके से लिखना, ओके। तो ये हो गया आपका 41 लाख का कैपिटल। अब आपको दोनों मेथड से निकालना है, इसमें calculate the value of goodwill, capitalisation of super profit as well as capitalisation of average profit. तो मैं यहाँ पे निकाल लेता हूँ Capitalisation of super profit से पहले मुझे super profit निकालना पड़ेगा। उसका फॉर्मूला क्या होता है super profit का, एवरेज माइनस नॉर्मल। तो एवरेज कितना दे रखा है 5 लाख, नॉर्मल का फॉर्मूला क्या होता है capital employed 41 lakh, capital employed into rate upon 100 into 10 upon 100। तो ये आएगा आपका 5 लाख में से 4 लाख 10, तो 90,000। और जो फॉर्मूला है गुडविल का वो होता है क्या, आ, super profit, यानी कि 90,000, वो 5 लाख में से घटा दोगे तो 90,000 आएगा, ये 90,000। Super profit into 100 upon rate कितना है 10, तो इस हिसाब से मेरा आंसर जो आएगा वो आएगा 9 लाख, ठीक है। तो 9 लाख का आंसर ये हमारा आ गया super profit capitalisation of. अब हम निकालते हैं Capitalisation of average profit से।
ये लिख लिया आप लोगों ने। अब capitalisation of average profit method से निकाल लेते हैं। तो Capitalisation ऑफ एवरेज प्रॉफिट से जो फॉर्मूला है गुडविल का वो होता है क्या है, capitalise profit minus net asset. वो फॉर्मूला होता है कैपिटलाइज प्रॉफिट्स माइनस, मतलब दोनों मेथड से आपका कंप्लीट हो गया ये, माइनस नेट असेट। तो नेट असेट को ही तो हम लोग बोलते हैं ना, नेट असेट को ही कैपिटल एम्प्लॉयड बोलते हैं, वो देखा 41 लाख, तो यहाँ पे हमने वो 41 लाख लिख दिया है। अब कैपिटलाइज प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है एवरेज प्रॉफिट जो कि 5 लाख है इनटू 100 अपॉन रेट, तो ये आ जाएगा 50 लैक्स, ठीक है, 50 लैक्स माइनस 41 लाख। तो इस सिचुएशन में आपके पास जो आंसर आ गया वो आ गया, माइनस करके देख लो आप, 9 लाख। बोथ द केसेस में सेम आ गया। अब आप बोलो थोड़ी देर पहले बोला था आपने अलग अलग आ सकता है, दोनों का आंसर सेम भी आ सकता है, अलग अलग भी आ सकता है, डिपेंड किस पे करता है। अगर कैपिटल और नेट असेट दोनों सेम है, कैपिटल नेट असेट दोनों सेम है, तो दोनों का आंसर सेम आएगा। सो, मतलब कि ये कौन सा मेथड आपने यूज किया है, ये वाला जो मेथड आपने यूज किया है ये है Capitalisation ऑफ एवरेज प्रॉफिट्स और ये है Capitalisation ऑफ super profits. दोनों का आंसर सेम इसलिए आ रहा है क्योंकि कैपिटल एम्प्लॉयड और नेट असेट सेम है। अगर ये अलग अलग होता, बिल्कुल हो सकता है अलग अलग, तो आपका आंसर जो है वो अलग अलग आएगा। तो हमने यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 36 भी पूरा कंप्लीट कर लिया। आई होप कि इसके और जो क्वेश्चन है वो आप बना लोगे। जो क्वेश्चन मैंने 3 होमवर्क दिए हैं आपको, ये 3 क्वेश्चन जरूर बना लेना। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में हम लोग BUSINESS STUDIES के साथ ही मिलेंगे। Thank you very much, bye bye. Subscribe कर लो, बेल आइकन दबा देना क्लास अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया अब तक। अपने सारे क्लास ट्वेल्थ के दोस्तों में शेयर कर दो कि आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे आपको सारे के सारे डेली वीडियोस मिलती हैं। आप देख सकते हो चैनल पे जाके ऑलरेडी कि मैं डेली आप लोगों के लिए काम कर रहा हूँ। अब मैं BUSINESS STUDIES के लिए काम करूंगा ताकि बीएसटी का पूरा सिलेबस थियरी है पहले समझ लेंगे, क्लास में भी अच्छा परफॉर्मेंस रहेगा और बोर्ड के एग्जामिनेशन के लिए पहले तैयारी हो जाएगी। तो हम लोग केस स्टडीज प्रैक्टिस जितना पहले सिलेबस खत्म कर दें उतना बेटर है, ठीक है। टेक केयर, बाय बाय। सितंबर तक हम अपना पूरा सिलेबस जो है फिनिश कर देंगे तीनों सब्जेक्ट का।